पाकिस्तान की हार का वजह बन गया है पाकिस्तान का डिक्लेरेशन। जिस डेयरिंग भरा फैसला Shan Masood ने लिया था वो उनके मुंह ही उल्टा गिर चुका है। जिस तरह से बांग्लादेश के बल्लेबाजों ने बल्लेबाजी कर कर दिखाई, जो कि वर्ल्ड क्लास गेंदबाजी मानी जाती है पाकिस्तान, पता नहीं किस तरह की वर्ल्ड क्लास गेंदबाजी है, मेरे समझ के तो बाहर है। लेकिन जिस ग्राउंड पर गराज छोड़ी गई थी, कहा जा रहा था कि फास्टर गेंदबाजों को यहाँ पर ज़्यादा मदद मिलेगी, उस पिच पर ना तो पाकिस्तानी फास्ट बॉलर कोई इम्पैक्ट डाल सके। गिरते पड़ते बांग्लादेश को ऑल आउट ज़रूर किया है, लेकिन जब तक बांग्लादेश ने 117 रन की लीड ले रखी थी, यानी कि आप ये जो पिच आपने बनाई थी, आपने उसके मुँह खुद आपने उस पर खड्डा खोदा था, उसमें आप खुद गिर चुके हैं। आपके पास जो फ्रंट लाइन स्पिनर नहीं है, जो स्पिनर था उसे आपने बाहर रखा है, फास्टर बॉलर को खिला रहे हैं, फास्टर बॉलर आपकी इम्पैक्ट नहीं डाल रहे हैं। जिस तरह से बांग्लादेश के बल्लेबाजों ने बल्लेबाजी की, one seven one ninety one run की जो पारी खेली Mushfiqur Rahim ने, उन्होंने अपने साथ जो बल्लेबाजों को खिलाया, चाहे वो सदमन इस्लाम हो या फिर जो उनके विकेट कीपर लिटन दास हो या फिर मेहंदी हसन मिराज, इनके साथ लेकर उन्होंने जो पार्टनरशिप बिल्ड की है वो इन्हें पाकिस्तान के बल्लेबाजों को देखना होगा कि टेस्ट में किस तरह से बल्लेबाजी की जाती है। और गेंदबाज का तो क्या ही कहें, नाम के शेर हैं, बस परफॉर्म तो कुछ नहीं करते और कैप्टनशिप पर ब्लेम दिया जाता था। इससे पहले भी बाबर आजम पर काफ़ी लोगों ने ब्लेम किया है कि बाबर आजम मैचेस नहीं जाते, बाबर आजम कैप्टनशिप में लैक है, बाबर आजम पुअर कैप्टनशिप करते हैं, डेयरिंग भरा फैसला नहीं लेते। क्यों नहीं लेते फैसला? आज जो डेयरिंग भरा फैसला लिया गया Shan Masood की तरफ से कि उन्होंने छः विकेट पर ही डिक्लेयर कर दिया। अब डिक्लेयर करने के बाद जो स्थिति पाकिस्तान की हो गई है, ये 117 रन से पीछे हो गई। अब इस डिक्लेरेशन का क्या फ़ायदा, जो आप यहाँ पर अगर आप वहाँ पर डिक्लेरेशन में पीछे हो गए तो ये सोचना होगा कि आप अगर आपके गेंदबाज विकेट नहीं लेके देंगे तो आपकी तो टीम फारिग हो जाएगी। उसी तरह से आज देखने को मिला। अब अगर यहाँ से थोड़ा बहुत कोलैप्स करता है पाकिस्तान तो बांग्लादेश चढ़कर बोलेगा और इस मैच को जीतने की कोशिश करेगा। आप बांग्लादेश जैसे टीम के सामने मैच नहीं जीत रहे हो तो वर्ल्ड डब्ल्यूटीसी में कंपटीशन या फाइनल तक पहुंचने की आप सोचना भी आपके लिए गुनाह होगा, क्योंकि आप वहां तक पहुंच ही नहीं सकते। आपकी टीम में वो काबिलियत नहीं है, जो काबिलियत टीम में होती है वही वहाँ तक पहुँचती है। आपके पास ना प्रॉपर स्पिनर है, ना ही प्रॉपर कोई ऐसा फास्ट गेंदबाज जो कि आपको विकेट लेकर दे। इस आपसे बेहतर टीम तो इस समय बांग्लादेश की दिखाई दे रही है, जो कि आपसे ज़्यादा रन भी बना कर दिए हैं और उनके गेंदबाजों ने विकेट भी चटकाए हैं, क्योंकि एक समय आपकी स्थिति सोलह पर तीन कर दी थी बांग्लादेश के गेंदबाजों ने। वहाँ से सऊद शकील और सैम ने अच्छी बल्लेबाजी करके दिखाई, बाद में रिजवान ने अच्छी बल्लेबाजी की, अच्छी बल्लेबाजी कर रहे थे, उनका दोहरा शतक भी रोका और डिक्लेयर कर कर जो डेयरिंग भरा फैसला लिया था वो उनको भारी पड़ रहा है। अब ये देखना होगा कि कैप्टनशिप में लैक ऑफ इंटरेस्ट थी, जो बाबर को बार बार कैप्टनशिप की ये दुहाई दे रहे थे, क्या फिर Shan Masood ने जो डिसीजन लिया है वो सबसे गलत है? क्या इस पर मीडिया बात करेगी? अब आने वाले वक्त में पता चलेगा कि मीडिया इन पर बात करती है नहीं। फ्रेंड्स, आपकी इस वीडियो के बारे में क्या राय है कमेंट में ज़रूर बताएं, और क्या हार की वजह डिक्लेरेशन बन गया है उसकी भी राय देकर जरूर जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Good bye friends.